नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आंग्ल मराठा युद्धों के बारे में संक्षिप्त तौर से जानकारी प्राप्त करेंगे और इसके बाद हम जो आंग्ल मराठा युद्ध हुए हैं उनके बारे में विस्तृत तौर से भी आपको बताएंगे। तो देखिएगा छात्रों, जो आंग्ल मराठा युद्ध हैं ये चार आंग्ल मराठा युद्ध हुए हैं और मतलब जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था इसमें जो गवर्नर जनरल था वह वारेन हेस्टिंग्स था और द्वितीय और जो तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध हुए इनमें गवर्नर जनरल वेलेजली था और जो चौथा आपका आंग्ल मराठा युद्ध हुआ इसमें गवर्नर जनरल <coughs> सॉरी वारेन हेस्टिंग्स था। ठीक है, तो देखिएगा होता क्या है कि जो मुगल साम्राज्य है इसके पतन के बाद भारत में मराठा शक्ति का प्रभुत्व स्थापित हो गया था और मराठा शक्ति महाराष्ट्र की एक महत्वपूर्ण जाति थी जिन्होंने मतलब विदेशियों का सामना डटकर किया था। तो अठारहवीं शताब्दी के मतलब उत्तरार्ध में भारत में मराठों के अलावा अन्य कोई भी ऐसी शक्ति नहीं थी और अंग्रेज हैं वो इस बात से भली भांति परिचित थे कि भाई भारत में उस समय मराठों द्वारा ही अंग्रेज़ों को चुनौती दी जा सकती है। अतः अंग्रेज़ों का मराठों से संघर्ष होना स्वाभाविक था और सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पेशवा माधवराव प्रथम की मृत्यु हो गई और मराठा संघ में फूट पड़ गई। इससे अंग्रेज़ों को मराठों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने का अवसर मिल गया और इसके परिणामस्वरूप सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में मराठों और अंग्रेज़ों के बीच में लड़ाई छिड़ गई थी। ठीक है, तो देखिएगा पढ़ते हैं हम प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के कारण क्या क्या थे। तो सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में अंग्रेजों और मराठों के बीच प्रथम युद्ध शुरू हुआ और इसे प्रथम आंग्ल मराठा संघर्ष भी कहते हैं। और इसके प्रमुख कारण थे, क्या क्या कारण थे? मराठों के प्रति अंग्रेजों की नीति और मराठा सरदारों की आपसी फूट, राघोबा और अंग्रेजों के बीच सूरत की संधि। ठीक है, तो देखिएगा मराठों के प्रति अंग्रेजों की नीति। तो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी के पूर्व मराठों और अंग्रेजों के बीच सीधा संपर्क नहीं हुआ था। अब क्या होता है कि वारेन हेस्टिंग्स है ये गवर्नर जनरल बनकर आता है और इसके बाद अंग्रेजों की मराठा नीति प्रारंभ होती है। वारेन हेस्टिंग्स चाहता था कि मराठों की जो बढ़ती हुई शक्ति है उसका कंपनी के हितों पर प्रतिकूल प्रभाव न पड़े और मराठे बम्बई पर आक्रमण नहीं कर सकें। इसके अलावा वह मराठों के आक्रमणों से बंगाल की रक्षा भी करना चाहता था। इन्हीं उद्देश्यों की पूर्ति के लिए वह यह आवश्यक था कि अवध प्रांत को कंपनी के पक्ष में करके उसकी शक्ति को बढ़ाया जाए ताकि मराठे बंगाल पर आक्रमण न कर सकें। ठीक है, और सालसेट पर अधिकार स्थापित मतलब अंग्रेज़ों का हो, ताकि मराठे बम्बई पर आक्रमण न कर सकें। वारेन हेस्टिंग्स है, उसकी जो मराठा नीति है उसके यही प्रमुख आधार थे कि भाई जो मराठा लोग हैं वो एकदम से कमज़ोर हो जाएं। वारेन हेस्टिंग्स मराठों को अंग्रेज़ों का प्रबल प्रतिद्वंदी भी मानता था, अतः वह मराठों की शक्ति का दमन करके अंग्रेजी कंपनी की शक्ति तथा प्रतिष्ठा में वृद्धि करना चाहता था। तो ये थी मराठों के प्रति अंग्रेज़ों की नीति और मराठा सरदारों के आपसी फूट। तो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में पेशवा माधवराव है, इसकी मृत्यु हो जाती है। उसकी मृत्यु के बाद पेशवा पद के लिए संघर्ष छिड़ गया। माधवराव का जो छोटा भाई था नारायण राव, वह पेशवा बना, परंतु जो उसका चाचा था रघुनाथ राव, जिसको इतिहास में राघोबा के नाम से जाना जाता है, जो स्वयं पेशवा बनना चाहता था और उसने षड्यंत्र रचा और 30 अगस्त सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी को मतलब नारायण राव का वध करवा दिया और स्वयं पेशवा बन गया। नाना फङनवीस और माधव राव के अन्य जो समर्थक थे वो मतलब माधव राव के जो अल्पवयस्क पुत्र को पेशवा बनाने का प्रयत्न करने लगे और उन्होंने माधव राव के पुत्र को पेशवा घोषित कर दिया। तो इस प्रकार से मराठा सरदारों में आपसी फूट पड़ी हुई थी। अगला पॉइंट आता है राघोबा और अंग्रेजों के बीच सूरत की संधि, ये मार्च सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। राघोबा अर्थात रघुनाथ राव ने नाना फडणवीस के विरुद्ध बंबई की अंग्रेजी सरकार से मदद मांगी और बंबई के गवर्नर से मार्च सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में सूरत की संधि कर ली, जिसके अनुसार सालसेट और बेसिन अंग्रेजों को देने का वचन दिया गया। यहीं से मराठों का अंग्रेजों से सीधा संपर्क शुरू होता है। बंबई के सरकार ने यह संधि बंगाल के सरकार की आज्ञा प्राप्त किए बिना ही कर ली थी, क्योंकि अंग्रेज तो मराठों की पारस्परिक फूट का लाभ उठाने को तैयार बैठे थे। इस संधि के अनुसार अंग्रेजों ने रघुनाथ राव को सैनिक सहायता देने का वचन दिया और बदले में रघुनाथ राव ने अंग्रेजी सेना का व्यय उठाने, सालसेट और बेसन के प्रदेश तथा सूरत बड़ौच के राजस्व का कुछ भाग देना भी स्वीकार कर लिया। रघुनाथ राव ने यह भी स्वीकार किया कि वह अंग्रेजों के शत्रुओं से कोई संधि नहीं करेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से देखें तो ये सारे के सारे हैं, ये थे प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के कारण। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का विवरण, मतलब कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध में क्या क्या हुआ। तो 18 मई सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में एक युद्ध हुआ था। देखिएगा, सूरत की संधि की शर्त के अनुसार बम्बई की सरकार ने एक शक्तिशाली सेना रघुनाथ राव की सहायता के लिए पूना की ओर भेज दी। 18 मई सत्रह सौ पचहत्तर को अंग्रेजों और मराठों के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें मराठे पराजित हुए, परंतु इसी समय कलकत्ता कौंसिल ने इस मामले में हस्तक्षेप करते हुए सूरत की संधि को रद्द कर दिया। रेगुलेटिंग एक्ट के अनुसार इस प्रकार की संधियां कलकत्ता से आज्ञा प्राप्त करके ही की जा सकती थी। इस संधि को रद्द और युद्ध बंद करने युद्ध बंद करने का कारण ये था कि अंग्रेज उस समय मराठों से लंबे संघर्ष में नहीं उलझना चाहते थे और उनके पास इसके लिए पर्याप्त धन भी नहीं था, ठीक है। फिर देखिएगा होती है आपकी पुरंदर की संधि और ये होती है मार्च सत्रह सौ छिहत्तर में। तो सूरत की संधि को रद्द करने के बाद कलकत्ता कौंसिल ने अपना एक प्रतिनिधि पूना सरकार के पास भेजा और एक मार्च सत्रह सौ छिहत्तर को नाना फडणवीस के साथ अंग्रेजों ने पुरंदर की संधि कर ली। इस संधि की शर्तों के अनुसार यह निश्चित हुआ कि साल से टापू अंग्रेजों के अधिकार में ही रहेगा और बड़ौच के क्षेत्र के राजस्व का कुछ भाग भी अंग्रेजों को प्राप्त होता ही रहेगा, ठीक है। मराठों के ने क्षतिपूर्ति के रूप में अंग्रेजों को 12 लाख रुपए देना स्वीकार किया तथा अंग्रेजों ने वादा किया कि वे रघुनाथ राव की सहायता नहीं करेंगे, उसकी सेना भंग कर दी जाएगी और उसे पेंशन देकर गुजरात भेज दिया जाएगा, ठीक है। फिर आता आपका तेलगांव का युद्ध और बड़गांव की संधि। पुरंदर की संधि की शर्तों का पालन न तो अंग्रेजों ने किया और न ही मराठों ने किया। गुजरात भेजने के बजाय बम्बई की अंग्रेजी सरकार ने रघुनाथ राव को अपने यहाँ पर शरण दे दी। उधर इंग्लैंड में कंपनी के डायरेक्टर्स ने कलकत्ता कौंसिल द्वारा की गई पुरंदर की संधि को अस्वीकार करते हुए बम्बई की सरकार का समर्थन किया। उस समय अमेरिका की जो स्वतंत्रता का युद्ध चल रहा था और फ्रांस ने अंग्रेजों के विरुद्ध अमेरिका से संधि कर ली थी। सत्रह सौ अठहत्तर में मराठों ने पूना में फ्रांसीसी राजदूत का स्वागत किया, जिससे अंग्रेज चिढ़ गए। इस प्रकार दोनों ही पक्षों ने संधि को तोड़ा और दोनों में पुनः युद्ध छिड़ गया। बम्बई सरकार ने रघुनाथ राव को पेशवा घोषित कर दिया और एक अंग्रेजी सेना ने मराठों पर आक्रमण कर दिया। उस समय तक मराठों ने भी युद्ध की पूरी तैयारी कर ली थी और सत्रह सौ उन्यासी में तेलगांव के युद्ध में मराठों ने अंग्रेजों को बुरी तरह परास्त किया। चारों ओर से घिरे हुए अंग्रेजों को मराठों से पराजित होकर 19 जनवरी सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी को बड़गांव की अपमानजनक संधि करनी पड़ी। तो बड़गांव की संधि कब होती है? 19 जनवरी सत्रह सौ उन्यासी को। और इसके अनुसार ये तय किया गया कि सत्रह सौ तिहत्तर के बाद अंग्रेजों द्वारा जीते गए सभी मराठा प्रदेश मराठों को लौटा दिए जाएंगे और मराठों को अंग्रेज इकतालीस हजार रुपये क्षतिपूर्ति के रूप में देंगे, ठीक है। और रघुनाथ राव ने प्राण रक्षा के लिए भागकर माधव राव सिंधिया के यहाँ शरण ली। इस प्रकार बड़गांव की संधि ने अंग्रेजों की प्रतिष्ठा को गहरा आघात पहुंचाया था। अब फिर से युद्ध होता है सत्रह सौ अस्सी इक्यासी ईस्वी में। तो जो गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्ज है, इसने बड़गांव की अपमानजनक संधि को मान्यता प्रदान नहीं की। उसने मराठों के विरुद्ध जनरल गोडार्ड के नेतृत्व में बंगाल से एक शक्तिशाली सेना महाराष्ट्र की ओर भेजी। जनरल गोडार्ड ने मध्य भारत से गुजरते हुए फरवरी सत्रह सौ अस्सी में अहमदाबाद पर आक्रमण करके बड़ौदा के मराठा सरदार गायकवाड़ को संधि करने का पर विवश किया। बेसिन पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया। अब अंग्रेजी सेना पूना की ओर बढ़ी। नाना फडणवीस ने अंग्रेजी सेना को पूना के निकट परास्त कर दिया। नाना फडणवीस इस युद्ध के पूर्व अंग्रेजों के विरुद्ध हैदराबाद के निजाम और मैसूर के हैदर अली से संधि करने में सफल हो गया था। वॉरेन हेस्टिंग्स द्वारा जनरल पोफम के नेतृत्व में भेजी गई एक अन्य सेना ने ग्वालियर के किले पर अधिकार कर लिया और फरवरी सत्रह सौ में सीपरी के युद्ध में अंग्रेजी सेना ने सिंधिया को परास्त किया। विवश होकर सिंधिया को अंग्रेजों से एक संधि करनी पड़ी और उसने अंग्रेजों को ये वचन दिया कि वह नाना फडणवीस से उनका समझौता करा देगा। ठीक है, उसके बाद आती है आपकी सालबाई की संधि जो सत्रह सौ बयासी में होती है और ये मराठों और अंग्रेजों के मध्य सत्रह मई सत्रह सौ बयासी को होती है। और इसकी शर्तें थी कि भाई फतेह सिंह गायकवाड़ को बड़ौदा का शासक स्वीकार कर लिया गया और उसे उसके जीते हुए प्रदेश दे दिए गए। पेशवा ने वचन दिया कि वह अन्य किसी यूरोपियन जाति की सहायता नहीं करेगा। अंग्रेजों द्वारा मराठों के जीते गए सभी प्रदेश उन्हें लौटा दिए गए। अंग्रेजों ने रघुनाथ राव का साथ छोड़ दिया और उसे पुनः सरकार की ओर से तीन लाख रुपए वार्षिक की पेंशन दे दी गई। यमुना नदी के पश्चिमी क्षेत्रों पर सिंधिया का अधिकार बना रहा। सालसेट बड़ौत पर अंग्रेजों का अधिकार स्वीकार कर लिया गया और यमुना नदी के पश्चिमी क्षेत्रों पर सिंधिया का अधिकार हुआ था। और नारायण राव का जो पुत्र था माधव राव द्वितीय, उसको अंग्रेजों ने पेशवा मान लिया था। ठीक है, अब देखिएगा ये था आपका आ, मतलब प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध और अब आता है आपका द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध। तो देखिएगा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध है, इसमें था आपका वारेन हेस्टिंग्ज गवर्नर जनरल। अब आता है आपका द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध और इसमें गवर्नर जनरल आ जाता है वेलेजली। तो देखिएगा वेलेजली है ये एक साम्राज्यवादी गवर्नर जनरल था। मराठे अंग्रेजों के सबसे शक्तिशाली शत्रु थे। वेलेजली ने मराठों के पतन के लिए उनकी राजनीति में हस्तक्षेप करने की योजना बनाई और उसने इसका मौका और वेलेजली को इसका मौका भी मिल गया। अठारह सौ ईस्वी में नाना फडणवीस की मृत्यु हो जाती है। वह एक प्रतिभाशाली सरदार था कौन? नाना फडणवीस। और वह जब तक जीवित रहा नाना फडणवीस तब तक मराठों के जो आंतरिक झगड़े थे उनको वह अपने प्रभाव से कम कर देता था। उसके मरते ही अब जो मराठा सरदार है वो खुलकर एक दूसरे से लड़ने लगे। होलकर, पेशवा और सिंधिया में शक्ति के लिए प्रतिद्वंद्विता शुरू हो गई। इस संघर्ष में पेशवा और सिंधिया ने मिलकर होलकर का विरोध करना आरंभ किया। होलकर ने अठारह सौ दो ईस्वी में सिंधिया और पेशवा की सम्मिलित सेनाओं को बुरी तरह पराजित किया और पुन्ना पर अधिकार कर लिया। होलकर ने राघोबा का जो दत्तक पुत्र था उसके बेटा था विनायक राव, उसको पेशवा बना दिया। पेशवा भागकर अंग्रेजों की शरण में पहुंच गया। लॉर्ड वेलेजली ने इस अवसर का फायदा देखा और पेशवा को सहायता देना स्वीकार किया। अठारह सौ दो ईस्वी में पेशवा व अंग्रेजों के मध्य बेसिन की संधि होती है। और बेसिन की संधि का क्या मतलब परिणाम निकलता है कि वेलेजली ने पेशवा को सहायता देने का आश्वासन देकर उसे सहायक संधि मानने को मजबूर किया। इस संधि के अनुसार ये निश्चित हुआ कि मौका पड़ने पर अंग्रेज और पेशवा एक दूसरे की मदद करेंगे। पेशवा एक अंग्रेज सेना रखेगा जिसके खर्चे के लिए वह कुछ जिले अंग्रेजों को देगा। पेशवा अंग्रेजों के अलावा किसी विदेशी को अपने यहाँ नौकर नहीं रखेगा। पेशवा अंग्रेजों की अनुमति के बिना किसी भी राज्य के साथ युद्ध या संधि नहीं करेगा। और इस संधि का इतिहास में बड़ा महत्व है। क्यों? क्योंकि पेशवा मराठा संघ का प्रधान था। इससे क्या होता है कि मराठे हैं वो भी अंग्रेजों की शरण में आ जाते हैं। ठीक है, इसके साथ ही सिंधिया जो कि मराठा सरदारों में एक बड़ा सरदार था, उसके द्वारा भी अंग्रेजों के प्रभुत्व को स्वीकार करना एक महत्वपूर्ण घटना थी और इस संधि से मराठों की प्रतिष्ठा को बहुत बड़ा धक्का लगता है और इस संधि के फलस्वरूप अंग्रेजों को पश्चिम की ओर बढ़ने का भी मौका मिलता है। ठीक है, अब आता आपका द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध यहाँ से प्रारंभ होता है और कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि भाई द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध में आ, जो अंग्रेज गवर्नर जनरल कौन था, वह था वेलेजली। तो पेशवा द्वारा अंग्रेजों के प्रभुत्व को स्वीकार करने के समाचार से सारी की सारी मराठा जाति है वह एकदम से क्षुब्ध हो जाती है, दुखी हो जाती है और मराठा सरदार है वो बहुत ज़्यादा क्रुद्ध भी हो जाते हैं। उनकी राष्ट्रीय भावना को इस संधि से, बसीन की संधि से बड़ी ठेस लगी। उनका कहना था कि पेशवा ने किस प्रकार उनकी सलाह मशविरा किए बिना ही मराठों की स्वतंत्रता व देश को अंग्रेजों के हाथ में बेच दिया। वे अंग्रेजों से बदला लेने की तैयारियां करने लगे। भारत के इतिहास की दुर्भाग्यपूर्ण बात तो ये थी कि भाई भारतवासी संकट की घड़ी में भी कभी भी संगठित नहीं हो सके, इसलिए सदा ही विदेशी शक्तियों से पराजित होते रहे। इस बार भी सारे मराठा सरदार संगठित न हो सके। होलकर ने मराठा संघ में शामिल होने से भी इनकार कर दिया। उधर वेलेजली भी बसीन की संधि के अनुसार पेशवा को पूना में पुनः स्थापित करने के लिए चिंतित था। उसने 13 मई 1803 ईस्वी को आर्थर वेलेजली, मतलब अपना जो छोटा भाई था वेलेजली का, उसके नेतृत्व में एक सेना पूना की ओर भेज दी, जिसने बाजीराव द्वितीय को पुनः पेशवा की गद्दी पर बिठा दिया। अंग्रेजों ने अहमदाबाद पर अधिकार कर लिया। कुछ समय बाद सिंधिया भोंसले की सम्मिलित सेनाएं असाई नामक स्थान पर पराजित हुई और उसके बाद अंग्रेजों ने भोंसले को अरगांव में पुनः पराजित किया। जनरल लेक ने उत्तरी भारत में अलीगढ़, दिल्ली, आगरे को सिंधिया के चंगुल से मुक्त कर लिया। लासवाड़ी नामक स्थान पर सिंधिया भी दोबारा पराजित हुआ। मजबूर होकर 1803 ईस्वी में भोंसले ने अंग्रेजों से देवगांव की संधि कर ली, जिसके द्वारा भोंसले ने कटक का सूबा अंग्रेजों को दे दिया और वर्धा के पश्चिम का सारा प्रदेश भी अंग्रेजों को सौंप दिया। संधि में यह भी निश्चित हुआ कि यदि भोंसले का निजाम या पेशवा से झगड़ा हो तो उसे अंग्रेजों का निर्णय स्वीकार करना पड़ेगा। भोंसले ने इस संधि द्वारा सहायक संधि की सभी शर्तों को स्वीकार कर लिया। एल फिलिस्टन को उनके दरबार में रेजिडेंट बनाकर भेजा गया। तो यह था आपका द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध। अब देखिएगा होती है सुरजी अर्जुन गांव की संधि। ये दिसंबर 1803 ईस्वी में सिंधिया और अंग्रेजों के बीच में होती है। इसे सुरजी अर्जुन गांव की संधि कहा गया और इस संधि के द्वारा जयपुर, जोधपुर, बड़ौच, गंगा, यमुना के मध्य प्रदेश उसे अंग्रेजों को सौंपने पड़े। उसने अंग्रेजी सेना भी रखना स्वीकार कर लिया, किसने? सिंधिया ने, और अंग्रेजी रेजिडेंट भी रखना स्वीकार कर लिया। उसने फ्रांसीसी अधिकारियों को अपने दरबार से निकाल दिया।
आप देखिएगा तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध। अब तक क्या होता है कि सारे के सारे जो भी मराठा सरदार है वो अंग्रेजों के प्रभुत्व को स्वीकार कर चुके थे, केवल होलकर ही वेलेजली के चंगुल से मुक्त था। <coughs> अब भोंसले व सिंधिया को पराजित करने के बाद वेलेजली ने होलकर की ओर ध्यान दिया। इसका बहाना भी शीघ्र ही उसको मिल गया। होलकर ने जयपुर राज्य पर आक्रमण किया, जो अंग्रेजों की दीनता को स्वीकार कर उनका मित्र बन चुका था। ठीक है, वेलेजली ने जयपुर की सहायता का बहाना लेकर 1804 में होलकर पर आक्रमण कर दिया। होलकर अंग्रेजों के मध्य कई युद्ध हुए। अंत में पराजित होकर होलकर भरतपुर भाग गया। जनरल लेक ने चार बार भरतपुर के दुर्ग पर आक्रमण किया, परंतु वह उसे जीत नहीं पाया। तो ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि भाई कौन से अंग्रेज अधिकारी ने भरतपुर के दुर्ग पर चार बार आक्रमण किया? जनरल लेक, लेकिन वह जीत नहीं सका था। इसी बीच कंपनी के संचालकों ने वेलेजली की आक्रामक नीति से नाराज होकर उसे वापस बुला लिया और युद्ध बीच में समाप्त हो जाता है। ठीक है, अब देखिएगा आता है आपका, इसके बाद आता है आपका चतुर्थ आंग्ल मराठा युद्ध। तो इसमें चतुर्थ आंग्ल मराठा युद्ध में क्या होता है कि अंग्रेजों और मराठों के मध्य जो चौथा युद्ध लड़ा जाता है ये है वारेन हेस्टिंग्स के समय में लड़ा जाता है। और वेलेजली ने मराठों का काफ़ी नुकसान किया था, परंतु वे पूर्णतया नष्ट नहीं हो सके थे। वेलेजली के भारत से चले जाने के बाद मराठों की शक्ति पुनः बढ़ने लगी थी। हेस्टिंग्स ने मराठों की जो पारस्परिक शत्रुता से लाभ उठाया और उन्हें पूर्णतया कुचलने की ठान ली। वैसे तो होलकर के अलावा सारे मराठा सरदार अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार कर चुके थे, परंतु केवल गायकवाड़ गायकवाड़ ही संधि का पूर्णतया पालन कर रहा था। अन्य सरदारों ने संधि ठुकरा दी थी। अब हेस्टिंग्स को जिन चार मराठा सरदारों से निपटना था वे पेशवा, होलकर, सिंधिया तथा भोंसले थे। ठीक है, तो मतलब हेस्टिंग्स है इसने चौथे मतलब मराठा आंग्ल मराठा युद्ध में पेशवा के साथ युद्ध करा, करा, भोंसले के साथ युद्ध करा और होलकर के साथ संघर्ष किया था। फिर इनके साथ सब सबके साथ नई नई संधियां कर लेता है। इस प्रकार से चतुर्थ जो आंग्ल मराठा युद्ध है वह भी समाप्त होता है और इसमें मराठे पराजित हो जाते हैं, अंग्रेजों की पूरी तरह से इसमें विजय होती है। तो आगे के वीडियो में हम आपको इन तीनों चारों आंग्ल मराठा युद्धों के बारे में विस्तृत तौर से समझाएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।